Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है, यानी यहाँ पर आप किसी भी क्लास में हो, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, यहाँ पर आकर देखेंगे वीडियोस को तो कभी भी आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करना है। तो इसी तरीके से आज का वीडियो भी हमारा फ्री है, यानी कि आज तक जितने वीडियो देखते आए वो फ्री है, आज जो देख रहे हैं वो भी फ्री है, और आगे आप जितने भी वीडियो देखना चाहेंगे, यानी कि आपकी क्लासेस जैसे जैसे बढ़ती जाएंगी, सारे ही वीडियो आपको फ्री मिलेंगे। तो आज का हमारा video class ninth Hindi course A के स्टूडेंट्स के लिए है। ये है हमारी बुक Kshitij भाग एक के गद्य खंड का अध्याय है सात, mere bachpan ke din. अब इसका आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम इसके mcqs करेंगे। ये पाठ हमारे सामने महादेवी वर्मा जी ने प्रस्तुत किया है। उनके बचपन से जो यादें रही वो सभी कुछ उन्होंने, उनके हॉस्टल लाइफ, सुभद्रा कुमारी चौहान के साथ उनके संबंध, सभी कुछ इस पाठ में उन्होंने बड़े अच्छे से हमारे सामने रखा है। हमने इस पार्ट को डिटेल में पढ़ा है, यानी कि इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन हम कर चुके हैं, एनसीईआरटी सॉल्यूशन भी हम कर चुके हैं, वन शॉट भी कर चुके हैं। तो आज हम mcqs करेंगे। mcqs करना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे कोई भी एग्जाम हो, टेस्ट हो, इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उनको तैयार करना भी ज़रूरी है। हम्म, तो चलिए अब शुरू करते हैं कि इस पार्ट के mcqs को कर रहा हूँ। सबसे पहला प्रश्न आता है, mere bachpan ke din पाठ, पाठ की रचना की थी किसने? इस पाठ की रचना की है प्रेमचंद, महादेवी वर्मा, हरिशंकर परसाई या जाबिर हुसैन। तो इस पाठ को लिखा है महादेवी वर्मा जी ने। महादेवी वर्मा के परिवार में लगभग कितने वर्ष कोई लड़की नहीं हुई थी? बहुत वर्ष तक लड़की नहीं हुई थी, उसके बाद हमारी लेखिका पैदा हुई। तो कौन कितने सालों तक नहीं हुई थी? 25 वर्ष, 50 वर्ष, 100 वर्ष या 200 वर्ष? तो उनके परिवार में लगभग 200 वर्ष तक कोई कन्या पैदा नहीं हुई थी। महादेवी वर्मा की कुलदेवी थी कौन? लक्ष्मी, सरस्वती, दुर्गा या पार्वती? तो वो कुलदेवी थी दुर्गा जी। महादेवी वर्मा की माँ कहाँ से आई थी? कहाँ उनका मायका था, कहाँ से आई थी? या ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि उनका मायका कहाँ का था? कानपुर, जबलपुर, रायपुर या होशियारपुर? तो उनकी माँ थी जबलपुर की। छात्रावास के हर कमरे में कितनी लड़कियां रहती थी? भाई जब वो गई हॉस्टल में रहने के लिए, क्रॉसवेल्थ उनका जो स्कूल था जहां उनका एडमिशन हुआ, तो वहां वो हॉस्टल में रही। तो हॉस्टल में जब वो रहती थी तो उनके हर कमरे में कितनी लड़कियां रहती थी? दो, तीन, चार या पांच? तो हर कमरे में चार जो है छात्राएं रहा करती थी। महादेवी वर्मा और सुभद्रा कुमारी चौहान की कविताएं किस पत्रिका में छपती थी? स्त्री युग, स्त्री विचार, स्त्री दर्पण या स्त्री काल? तो वो पत्रिका थी आपकी स्त्री दर्पण।
महादेवी वर्मा को कवि सम्मेलनों में लगभग कितने पदक प्राप्त हुए? कवि सम्मेलन में कितने पदक प्राप्त हुए? 25, 50, 75 या 100? तो ये लगभग यानी कि लमसम जो एक निकाला जा रहा है वो उनको बताया उन्होंने 100 उनको पदक प्राप्त हुए थे। महादेवी वर्मा से चांदी का कटोरा किसने ले लिया? भाई उनको एक कवि सम्मेलन में पुरस्कार रूप में चांदी का कटोरा मिला था, तो उनसे वो चांदी का कटोरा किसने ले लिया था? नेहरू जी ने, गांधी जी ने, पटेल जी ने या तिलक जी ने? तो उनसे ये कटोरा लिया था गांधी जी ने। मराठी लड़की जैबुन निसा कहाँ से आकर महादेवी वर्मा के साथ रहने लगी थी? वो कहाँ से आई थी? जौनपुर, प्रीतमपुर, कोल्हापुर या जामपुर? तो वो आई कहाँ से? वो आई थी कोल्हापुर से, जैबुन निसा जो आई थी। मनमोहन को नाम दिया। मनमोहन पहले कौन है आप सोचिए, महादेवी वर्मा जी के जो छोटे भाई हैं उनका नाम मनमोहन था। अब मनमोहन नाम उनको मनमोहन दिया किसने? वो दिया था ताई ने। ताई कौन थी? उनके पड़ोस में जवारा के नवाब की जो पत्नी थी बेगम साहिबा, उनसे इनके काफी नजदीकी, इनके परिवार के काफी नजदीकी संबंध थे। तो उन ताई ने ही उनका, उनको नाम दिया था मनमोहन। तो ये ता, ताई, ताई मतलब होता है बहन को बोला जाता है ना, तो उनकी माँ जो है उनको बहन बोला करती थी जवारा के बेगम साहिबा को, तो इसलिए उनको ताई ताई सभी बोलते थे बेगम साहिब को, तो उनको ताई ही बोला गया। लेखिका की माँ ने सबसे पहले उन्हें क्या पढ़ना सिखाया था? क्या पढ़ना सिखाया था? गीता, रामायण, पंचतंत्र या महाभारत? तो उन्हें सबसे पहले उन्हें सिखाया था पंचतंत्र पढ़ना। लेखिका को उर्दू फारसी सिखाने के लिए कौन आए थे? कौन आते थे? पादरी, मौलवी, पंडित या गुरु? तो कौन आते थे? मौलवी जी आया करते थे उर्दू फारसी सिखाने के लिए। लेखिका की माँ किसके पद गाया करती थी? जो हमारी लेखिका महादेवी वर्मा जी हैं, उनकी माता जी किसके पदों को गाय, पदों का गायन किया करती थी? सूरदास, तुलसीदास, रसखान या मीरा? तो वो गाया करती थी ये मीरा के पदों को। लेखिका के घर के पास कहाँ के नवाब रहते थे? कहाँ के नवाब रहते थे? आगरा, लखनऊ, अवध या जवारा? तो वो रहा करते थे कहाँ के नवाब? जवारा के। प्रोफेसर मनमोहन वर्मा लेखिका के क्या थे? कौन थे भाई? दोस्त, दुश्मन, बहन या भाई? तो वो थे भाई। सुभद्रा ने पुरस्कार में मिले चांदी के कटोरे में क्या मांगा था? जब महादेवी वर्मा जी को वो चांदी का कटोरा मिला तो उन्होंने सुभद्रा जी को दिखाया, तो सुभद्रा जी ने उस कटोरे में उनसे किस चीज की मांग की थी? हलवा, खीर, दाल चावल या दूध? तो उन्होंने बोला था इस कटोरे में मुझे खीर लाकर देना। तो किस चीज की मांग करी थी? खीर की।
सुभद्रा कुमारी लेखिका से कितने साल सीनियर थी? भाई सुभद्रा जी सीनियर थी और हमारी जो लेखिका महादेवी वर्मा जी ये जूनियर थी। तो ये सीनियर कितने साल थी, मतलब कितने साल का डिफरेंस था उनकी क्लासेस में? दो, चार, पाँच या दस? तो वो थी दो साल सीनियर, मतलब दो साल की। मान लीजिए अगर महादेवी वर्मा जी फिफ्थ में थी तो हमारे क्या कहते हैं सुभद्रा कुमारी चौहान सेवेंथ में थी, इस तरीके से। लेखिका की गर्ल्स कॉलेज में कौन से दर्जे में भर्ती हुई थी? पहले, दूसरे, तीसरे या पांचवे? तो उनकी भर्ती हुई थी जब वो पांचवे में थी, यानी फिफ्थ क्लास में। लेखिका को संस्कृत पढ़ाने कौन आते थे? संस्कृत, अभी देखिए उर्दू फारसी पढ़ाने मौलवी साहब आते थे, तो संस्कृत पढ़ाने कौन आता था? मौलवी साहब, पंडित जी, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो उन्हें आते थे पंडित जी जो संस्कृत पढ़ाने के लिए। जम्मू और गोरखपुर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर का क्या नाम था? महादेवी वर्मा, मनमोहन वर्मा, महादेव वर्मा या मोहन वर्मा? तो कौन थे वहां के वाइस चांसलर जम्मू और गोरखपुर यूनिवर्सिटी के? वो थे महादेवी वर्मा के भाई मनमोहन वर्मा। जेबुन्निसा कौन सी भाषा बोलती थी? जेबुन्निसा जो सुभद्रा कुमारी चौहान जब हॉस्टल से चली गई थी, भाई वो सीनियर थी तो पास आउट हो गई तो वो चली गई, उसके बाद उनकी जगह पर जो है एक और दूसरी लड़की आई थी रहने के लिए, वो थी जेबुन्निसा। वो कोल्हापुर से आई थी। वो भाषा कौन सी बोलती थी? हिंदी, उर्दू, मराठी या अवधी? तो वो बोला करती थी कहाँ, कौन सी भाषा? मराठी भाषा। भाई कोल्हापुर कहाँ? महाराष्ट्र में, और वहां की भाषा क्या है? मराठी। लेखिका को कविता पाठ में क्या मिला था? जब उन्होंने कविता पाठ किया था तो उनको पुरस्कार स्वरूप क्या मिला था? सोने का कटोरा, पीतल का कटोरा, चांदी का कटोरा या स्टील का कटोरा? तो उनको क्या मिला था? चांदी का एक कटोरा उन्हें भेंट के रूप में मिला। भेंट क्या है? पुरस्कार के रूप में, कविता वादन के पुरस्कार के रूप में मिला था। परिवार में बाबा कौन सी भाषा जानते थे? बाबा कौन? महादेवी वर्मा के पिताजी। वो कौन सी भाषा जानते थे? उर्दू, फारसी दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो वो जानते थे उर्दू और फारसी दोनों ही। सुभद्रा कुमारी के छात्रावास छोड़कर चले जाने के बाद उनके कमरे में कौन सी लड़की रहने आई थी? कौन आई थी? अंबिका, जेबुन निसा, मेहरुन निसा या एनी बेसेंट? तो आई कौन थी? जेबुन निसा रहने के लिए। 1917 के उपरांत कौन सा भवन स्वतंत्रता के संघर्ष का केंद्र हो गया था? कौन सा भवन? राजभवन, मानसिंह भवन, आनंद भवन या इनमें से कोई नहीं? तो जो क्या कहते हैं स्वतंत्रता का, स्वतंत्रता का संघर्ष का मेन केंद्र बना था वो था आनंद भवन।
निराहार का क्या अर्थ होता है? निराहार, निराहार तो सबसे पहले आप इसको समझो, निराहार, निराहार आप इसको संधि विच्छेद करोगे तो समझ में आ जाएगा क्या है, निर प्लस आहार, ठीक है, ये बनता है निराहार। तो निराहार, आहार मतलब होता है भोजन और निर मतलब होता है बिना, तो क्या हो जाएगा निराहार मतलब बिना कुछ खाए पिए। तो जैसे लोग, कुछ लोग व्रत रखते हैं निराहार, तो यानी कि कुछ भी खाते नहीं, कुछ भी पीते नहीं, तो निराहार का मतलब क्या हुआ, बिना आहार। नेक्स्ट है, ज़ैबुन्निसा के संपर्क में लेखिका कौन सी भाषा सीखने लगी थी? कौन सी भाषा वो सीखने लगी थी? पंजाबी, ब्रज, मराठी या उर्दू? अब ज़ैबुन्निसा मराठी बोलती थी तो अब कौन सी भाषा वो सिखाएंगी? जाहिर सी बात है मराठी ही सिखाएंगी, तो महादेवी वर्मा मराठी भाषा सीखने लगी थी। प्रभाती किसे कहते हैं? प्रभाती शब्द जो होता है इसका मतलब क्या होता है? सवेरे गाया जाने वाला गीत, शाम को गाया जाने वाला गीत, होली दिवाली पर गाया जाने वाला गीत या इनमें से कोई नहीं। तो प्रभाती से तात्पर्य है सवेरे गाया जाने वाला गीत, यानी कि सुबह सुबह जो गीत गाया जाता है उसको प्रभाती बोलते हैं। फूल धातु किससे मिलकर बनती है? जो एक धातु होती है फूल, खास तौर से पूजा के बर्तनों में, पूजा के बर्तन अब पहले तो आप कहते हैं किचन में सारे बर्तन फूल के बर्तन हुआ करते थे, तो वो ये धातु किन दो धातुओं से मिलकर बनती है? तांबा, लेड, टिन या दोनों का, खा और गा दोनों। तो यहाँ पर बेसिकली फूल धातु जो होती है वो लेड और टिन दोनों से मिलकर बनती है, तो हमने खा और गा दे दिया। लेकिन आजकल क्या है, उसमें थोड़ी और मजबूती प्रदान करने के लिए अब तांबा भी मिलाया जाने लगा। लेकिन अगर हम ऑथेंटिकल फूल धातु के लिए बात करेंगे तो उसमें टिन और लेड ही मिलता है। अब क्या होता है, ज़्यादा चमक मिला लीजिए, ज़्यादा चमक आ जाए और ज़्यादा उसमें मजबूती आ जाए, इसलिए तांबा मिलाने लगे हैं। महादेवी वर्मा की माता का स्वभाव कैसा था? धार्मिक, चंचल, शांत या सरल? तो उनकी माता का स्वभाव था कैसा? धार्मिक। वो एक धार्मिक स्त्री थी, यानी कि धर्म से रिलेटेड पूजा पाठ, ये सारी चीजें, टाइम टू टाइम हर काम करना, ये उनके नेचर में था, उनके स्वभाव में था। तो हम क्या बोलेंगे, वो एक धार्मिक स्त्री थी। महादेवी के बड़े होने पर किनके संबंधों में खटास पैदा होने लगी? भाई बचपन से उन्होंने देखा कि भाई उनके परिवार में और जवारा के नवाब के परिवार में बहुत ज़्यादा मेलजोल रहा, लेकिन ये बचपन की बात थी। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ी हुई तो उन्होंने देखा कि समाज में जो दो धर्म थे, हिंदू और मुसलमान, जो बचपन में उन्होंने देखा कि इतने करीब थे, लेकिन धीरे धीरे जैसे उन्होंने बड़ा देख बड़े होती गई, उन्होंने हिंदू और मुसलमान, मुस्लिम दो संप्रदायों में बहुत ही खटास देखते देखा। तो यहाँ पर सही क्या होगा, महादेवी वर्मा के बड़े होने पर उन्होंने हिंदी हिंदू मुस्लिम के, के संबंधों में खटास देखी।
गांधी जी ने महादेवी जी ने महादेवी जी से चांदी का कटोरा क्यों ले लिया था? भाई चांदी का कटोरा महादेवी वर्मा जी को एक कविता वादन के के रूप में मिला था, उनको पुरस्कार स्वरूप मिला था। तो क्या हुआ, आनंद भवन में गांधी जी आए तो गांधी जी से मिलने के लिए वहाँ पर सभी लोग कुछ ना कुछ धन संपदा वहाँ पर दे रहे थे, जो आप जो अपनी इच्छा से कुछ भी दे सकता था, क्योंकि वो गांधी जी ने वो गरीबों की मदद के लिए वो धन इकट्ठा कर रहे थे। तो अब महादेवी वर्मा जी के पास कुछ नहीं था, तो उन्होंने उनके पास चांदी का कटोरा था, तो वही जाकर उन्होंने गांधी जी को दे दिया था। तो गांधी जी ने क्यों वो कटोरा लिया था? क्योंकि वो गरीबों को देने के लिए लेना चाहते थे, जबकि महादेवी वर्मा जी वो कटोरा गांधी जी को देने के लिए गई थी कि मतलब हम अपनी तरफ से उनको कुछ दे रहे हैं, और गांधी जी ने इसी उसमें ले लिया था। तो सही क्या है, गरीबों को देने के लिए लिया था। लेखिका की भेंट गांधी जी से किस स्थान पर हुई थी? आनंद महल, आनंद भवन, आनंद आश्रम या आनंद निवास? तो कहां पर हुई थी? आनंद भवन में। महादेवी को बचपन से किस चीज का शौक था? बचपन से ही वो किस चीज का शौक रखती थी? गाने का, कविता बोलने का, निबंध लिखने का या खेलने का? तो उन्हें बचपन से ही कविता बोलने का बहुत शौक था। सुभद्रा कुमारी चौहान ने महादेवी वर्मा की कौन सी चोरी पकड़ ली थी? भाई सुभद्रा कुमारी जी तो हॉस्टल में पहले से रहती थी, फिर महादेवी वर्मा गई, तो इनको शुरू से ही कविता बोलने का बहुत शौक था, फिर धीरे धीरे वो लिखने भी लगी। सुभद्रा कुमारी जी पहले से ही लिखती थी, तो फिर एक बार ऐसा ही हुआ कि उन्होंने ये चोरी पकड़ ली कि महादेवी वर्मा जी भी कविताएं लिखती हैं। तो क्या कविता लिखने की, नकल नकल मारने की, पैसे छुपाने की या खाना खाने की? तो कौन सी चोरी पकड़ी थी? वो थी कविता लिखने की चोरी पकड़ी थी। पाठ के आधार पर कवयित्री को किसमें विचित्र आकर्षण लगता था? कौन सी चीज में विचित्र? बचपन के मित्रों में, बचपन के खिलौनों में, बचपन की स्मृतियों में या बचपन के पकवानों में? तो उन्हें जो है विचित्र आकर्षण लगता है बचपन की स्मृतियों, यानी कि बचपन की यादों में विचित्र आकर्षण लगता है। मीरा के पद सुन सुनकर महादेवी ने, के, ने किस भाषा में लिखना आरंभ किया? मीरा के पद वो बचपन से सुनती आई क्योंकि उनकी माताजी गाया करती थी मीरा के पद, तो उन्होंने किस भाषा में लिखना आरंभ किया था? संस्कृत भाषा में, ब्रज भाषा में, अवधी भाषा में या उर्दू भाषा में? तो मीरा के पद सुन सुन के उन्होंने ब्रज भाषा में लिखना प्रारंभ कर दिया था। बेगम साहिबा कौन थी? अब ये बेगम साहिबा कौन थी? महादेवी की पड़ोसन, महादेवी की बहन, गायिका या महादेवी की अध्यापिका? तो बेगम साहिबा यानी कि जवारा की जो बेगम साहिबा थी वो कौन थी? महादेवी वर्मा जी की पड़ोसन थी।
क्रॉसथवेट गर्ल्स कॉलेज में लेखिका को पहली साथिन के रूप में कौन मिली थी? कौन मिली थी? दो मराठी लड़कियां, सुभद्रा कुमारी चौहान, जीनत बेगम या अध्यापिका। तो उन्हें जो पहली मित्र के रूप में मिली थी वो थी सुभद्रा कुमारी चौहान। किसके लिए महादेवी वर्मा के बाबा ने दुर्गा पूजा की थी? कौन, किस चीज की मन्नत पूरी करने के लिए उन्होंने दुर्गा पूजा की थी? बाबा यानी कि महादेवी वर्मा के पिताजी ने। पुत्र के लिए, धन प्राप्ति के लिए, पुत्री के लिए या सुखी रहने के लिए? तो उन्होंने पूजा करी थी पुत्री के लिए, क्योंकि भाई 200 साल तक उनके परिवार में कोई भी कन्या नहीं हुई थी। अब क्या, क्यों कारण नहीं था? क्योंकि उनके यहाँ जो भी कन्या होती थी उसको मार दिया जाता था। पहले आप लोग जानते होंगे, अगर आप पुरानी एक कुप्रथा देखें तो कन्या के पैदा होते ही उसको मार देने का प्रचलन था, ये होता था। तो अब भगवान इतने रुष्ट हो गए कि 200 साल तक उनके परिवार में कोई कन्या पैदा ही नहीं हुई। तो फिर उनके बाबा ने दुर्गा जी को प्रसन्न करने के लिए बहुत पूजा पाठ किया और तब कहीं जाके उनको महादेवी वर्मा जी का जन्म उनके यहाँ हुआ था। किसे देखकर लेखिका चारपाई के नीचे छिप जाए? बचपन में कौन ऐसा था जो आता था जिसको देखकर महादेवी वर्मा जी चारपाई के नीचे छिप जाती थी? बापू को देखकर, माता को देखकर, मौलवी साहब को देखकर या भाई को देखकर? तो सही क्या था? मौलवी साहब जो उन्हें उर्दू फारसी पढ़ाने आते थे तो उनको देखकर वो चारपाई के नीचे छिप जाया करती थी। सन 1917 में किसका प्रचार प्रसार हो रहा था? कविता का, संस्कृत का, उर्दू का या हिंदी का? तो प्रचार प्रसार उस समय ज्यादा हो रहा था हिंदी का। महादेवी जी की प्रारंभिक रचनाएं किस पत्रिका में छपती थी? यानी कि जब शुरू शुरू में उन्होंने जो है लेखन कार्य शुरू किया तो कविताएं लिखती थी, तो कौन सी पत्रिका में उनकी ये सारी कविताएं छपा करती थी? स्त्री दर्पण, सरस्वती, वीणा या माधुरी? तो वो छपती थी स्त्री दर्पण में। सुभद्रा जी कहाँ की रहने वाली थी? किस जगह की रहने वाली थी? इलाहाबाद, पूना, कोल्हापुर या नागपुर? तो सुभद्रा कुमारी चौहान जो है वो कोल्हापुर की रहने वाली थी। महादेवी वर्मा द्वारा ये पाठ किस विधा में लिखा गया? कौन सी विधा है ये? परी, संस्मरण, निबंध या कहानी? तो ये लिखा गया है संस्मरण विधा में, क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी यादों को निकालकर यहाँ पर रखा है। नेक्स्ट है, महादेवी जी का जन्म कब और कहाँ हुआ? महादेवी वर्मा जी का जन्म कब और कहाँ हुआ? सन 1907 में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में, 1907 में जबलपुर में, 1910 में इलाहाबाद जिले में, 1909 में इलाहाबाद में। तो महादेवी वर्मा जी का जन्म हुआ था 1907 में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में। महादेवी किस वाद की कवयित्री मानी जाती हैं? कौन से वाद की? प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, छाया छायावादोत्तर युग या छायावाद? तो वो मानी जाती हैं छायावाद की कवयित्री।
निम्नलिखित में कौन सी रचना महादेवी जी की नहीं है? निहार, रश्मि, उर्वशी या नीरजा? तो यहाँ पर जो नहीं है वो है उर्वशी, उनकी रचना नहीं है। महादेवी जी को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? भारत भारती साहित्य अकादमी, पद्म भूषण, ज्ञानपीठ पुरस्कार एवं साहित्य अकादमी। तो उन्हें सम्मानित किया गया ज्ञानपीठ पुरस्कार और साहित्य अकादमी पुरस्कार से। सुना है उसके पहले लड़कियों को पैदा होते ही परम धाम भेज देते थे। परम धाम से लेखिका का क्या आश्रय है? तो अब ये बात जो इन्होंने इस पाठ में रखी है कि उनके यहाँ जो 200 साल तक कन्या नहीं हुई तो उसमें क्या होता था, पैदा होते ही कन्या को परमधाम भेज दिया जाता। तो परमधाम का यहाँ मतलब क्या है? लड़कियों को लड़कियों के हॉस्टल का नाम, लड़कियों की हत्या कर देना, संन्यास की दीक्षा देना या तीर्थ यात्रा पर भेज देना। तो यहाँ पर तात्पर्य है लड़कियों की हत्या कर देना, परमधाम भेज देना अर्थात हत्या कर देना। तो इस प्रश्न के साथ हमारे इस पाठ के सभी प्रश्नोत्तर समाप्त हुए। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको किस तरीके से करना है। तो देखिए इस तरीके से हम हर एक पार्ट के MCQs लेकर आ रहे हैं। बस इसी तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन करते रहिए, यकीन मानिए आप जो है अच्छे से अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे। हमारा प्रयास यही रहता है कि आपके अच्छे मार्क्स आएँ, आप अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट्स को समझें। इसीलिए हमारा चैनल यानी कि Magnet Brains आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है, यानी कि आपकी पढ़ाई में किसी भी तरह की बाधा उत्पन्न ना हो, ये हमारा प्रयास है। अब ये फ्री वीडियोस आपको मिलते कैसे हैं? ये फ्री वीडियो आपको यूट्यूब पे भी मिलेंगे, हमारी वेबसाइट पे भी मिलेंगे और हमारे ऐप पे भी मिलेंगे। आप कहीं पर भी अगर ये वीडियो देखिए तो इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है। अब आपके सब्जेक्ट या आपकी क्लास से रिगार्डिंग कोई भी नई चीज़ आने वाली है या क्या-क्या हम करा चुके हैं, आगे क्या हम कराएंगे, किस तरीके से, ये सारे ही अपडेट्स आपको हमारे सोशल अकाउंट से मिल सकती हैं। ये है हमारे फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम। यहाँ से आप जुड़कर डेली अपडेट्स ले सकते हैं कि क्या-क्या नया होने वाला है। आगे और सभी बहुत सारे अभी चैप्टर्स बाकी हैं, आपको जैसे पता है, तो हम लेकर आते रहेंगे और हमारे साथ आप जुड़े रहिएगा। Thank you for watching, bye bye.